हेलो दोस्तों, Let's Crack it की मैगजीन एनालिसिस सीरीज़ में आप लोगों का स्वागत है और 16 से लेकर के 30 अप्रैल 2022 की New India Samachar Magazine आप लोगों के सामने है। ये है इशू नंबर 20। सारे के सारे जो इशूज़ हैं वो आपको यूट्यूब की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। New India Samachar के नाम से अलग प्लेलिस्ट यहाँ पर बनाई हुई है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसकी PDF Telegram चैनल पर मिलेगी, एनोटेड PDF भी है, क्लीन PDF भी है, हिंदी में भी है, इंग्लिश में भी है, वो भी आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। उसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। तो चलिए आगे चलते हैं और देखते हैं कि प्रीलिम्स के लिए हमारे काम के क्या-क्या पॉइंट्स हो जाते हैं और उनको देखने की कोशिश करते हैं। लाइक शेयर सब्सक्राइब करने का काम आपका ज़रूर से कीजिएगा। सबसे पहली जो न्यूज़ है, बस आपको ये याद रखना है कि पंचायती राज जो डे है वो हम 24 अप्रैल को यहाँ पर आपका सेलिब्रेट करते हैं। सबसे पहली बार 2010 में सेलिब्रेट किया गया था और ये जो आपका 2022 का है ये आपका 13वें नंबर का पंचायती राज डे है। इस चीज़ को यहाँ पर याद रखिएगा। तिहत्तरवें कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के जरिए हमने पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस का दर्जा यहाँ पर दिया था। डिसेंट्रलाइज प्लानिंग की जब, जब हम बात करते हैं तो पंचायती राज इंस्टीट्यूशन उसमें प्रायोरिटी यहाँ पर निभाते हैं। तो इस तरीके से विलेज का जो रिप्रेजेंटेशन है वो हमने यहाँ पर बढ़ाया और इससे हमें जो ग्रोथ है वो यहाँ पर देखने के लिए जो है वो मिली। ओके, ये पॉइंट। अगला जो पॉइंट है वो ये है कि हमने 400 बिलियन डॉलर के एक्सपोर्ट यहाँ पर हासिल कर लिए हैं। पहली बार ऐसा हुआ है कि 400 बिलियन डॉलर के एक्सपोर्ट्स यहाँ पर हमने हासिल किए हों। इससे पहले 2018-19 में हमने 330 बिलियन डॉलर का टारगेट हासिल किया था। 2021-22 में 400 बिलियन डॉलर का जो है वो हमने हासिल किया है एक्सपोर्ट का टारगेट। इससे पता चलता है कि सेल्फ रिलायंस और आत्मनिर्भर भारत का कंसेप्ट काफ़ी अच्छा यहाँ पर चल रहा है। तो ये चीज़ें हमें ध्यान में रखनी है। और ये भी पता चलता है कि हर दिन लगभग एक बिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट हम यहाँ पर कर रहे हैं। आप देख सकते हैं टॉप 5 प्रोडक्ट दिए गए हैं जो कि हम यहाँ से एक्सपोर्ट करते हैं। इंजीनियरिंग गुड्स हैं, एग्री पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हैं, याद रखना प्रोडक्ट्स हैं, ओके, जेम स्टोन ज्वेलरी है, ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक केमिकल्स हैं, मेडिसिन है, फार्मास्यूटिकल्स हैं। ऐसे ही आपके 5 एक्सपोर्टिंग डेस्टिनेशन है। सबसे ज़्यादा अमेरिका, यूएई, चाइना, बांग्लादेश, नीदरलैंड्स में हमारा सामान यहाँ पर जाता है। 400 बिलियन डॉलर का टारगेट है। सिंपल सी न्यूज़ है, आपको ये याद रखनी है। उसके बाद एक पोर्टल है जिसका नाम है गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस। जितने भी पब्लिक प्रोक्योरमेंट होते हैं, सरकार की अलग-अलग एजेंसीज, अ, सामान खरीदती हैं, वो सब इस प्रो-, इस, इस पोर्टल के जरिए यहाँ पर खरीदा जाता है। पहली बार इस पोर्टल पर 1 लाख करोड़ रुपए के ऑर्डर जो हैं वो ऑर्गेनाइज किए गए। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर हो जाता है। पब्लिक प्रोक्योरमेंट है, एमएसएमई स्टार्टअप वगैरह से चीज़ें प्रोक्योर की जाती हैं। तो गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस पर पहली बार जो मतलब ये पोर्टल अगस्त 2016 में लॉन्च किया गया था। इसके अलावा दूसरा पोर्टल है जिसका नाम है ई नाम पोर्टल, वो आपका अप्रैल 2016 में लॉन्च किया गया था। दोनों अलग-अलग हैं, इनका काम भी अलग-अलग है, ठीक है। पहली बार यहाँ आपको मिलेगा कि 1 लाख करोड़ के जो, अ, ऑर्डर्स हैं वो यहाँ पर दिए गए हैं। बाकी ये सब आपको यहाँ पर जानने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सरकार ने 2014 में नमामि गंगे प्रोग्राम चलाया गंगा रिवर को रेजुविनेट करने के लिए। ऐसे ही और प्रोग्राम झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास, सतलज, यमुना, ब्रह्मपुत्र, लूनी, नर्मदा, गोदावरी, महानदी, कृष्णा, कावेरी के लिए चले जाएंगे। इनके ऊपर अभी डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट यहाँ पर तैयार की जा रही है। Environment forest and climate change ministry इसको यहाँ पर तैयार करेगी। इसके द्वारा हम लगभग 18,90,000 किलोमीटर को कवर करने की, स्क्वायर किलोमीटर को कवर करने की कोशिश करेंगे। लगभग कंट्री का 57% एरिया जो है वो इसके अंदर में कवर यहाँ पर हो जाएगा। ओके, तो इसके ज़रिए हम जो रिवर्स को रिजुविनेट करेंगे, आसपास पेड़ पौधे लगाएंगे, साफ सफाई रखेंगे, ओके, ट्रीटमेंट वगैरह फैसिलिटीज़ ऑर्गेनाइज करेंगे। उसके बाद टॉयज़ का जो इम्पोर्ट है 62% तक डिक्लाइन हो गया फोर इयर्स में। देखो डिक्लाइन होने का मतलब ये है इंपोर्ट्स के कि आप डोमेस्टिक प्रोडक्शन को यहाँ पर बढ़ावा दे रहे हो। ओके, डोमेस्टिक प्रोडक्शन को बढ़ावा देना आत्मनिर्भर भारत की तरफ को एक कदम है, यानी सेल्फ रिलायंट इंडिया की तरफ एक कदम है। टॉयज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है बच्चों के लिए, एंटरटेनमेंट का साधन तो है ही, फिजिकल और मेंटल डेवलपमेंट भी करते हैं। इंडिया का जो टॉय मार्केट था फॉरेन टॉय के द्वारा डोमिनेट था, लेकिन हमने जो टॉय सेक्टर में यहाँ पर अलग अलग तरीके के ट्रेडिशनल टॉयज़ को बढ़ावा दिया, प्रमोशंस किए, टॉय कथन्स लॉन्च की, क्लस्टर्स बनाए, अलग अलग तरीके की चीज़ें यहाँ पर की, जिसकी वजह से जो डोमेस्टिक टॉय इंडस्ट्री है वो यहाँ पर बढ़ी और ट्रेडिशनल टॉयज़ भी यहाँ पर आपके बढ़ने शुरू हुए। ओके, तो ये सब आप यहाँ पर ध्यान में रखिएगा कि इंपोर्ट ऑफ फॉरेन टॉयज़ जो है वो हमने लगभग 62% तक कम यहाँ पर कर दिया है। इसके बाद सरकार की स्कीम है जिसका नाम है उड़ान स्कीम, उड़े देश का आम नागरिक, और इसके अंदर उत्तर प्रदेश के दो सिटीज़ हैं, एक है आपकी वाराणसी, एक है आपकी गोरखपुर। वाराणसी सिटी जो है वो बाबा विश्वनाथ को रिप्रेजेंट करती है और गोरखनाथ सिटी जो है, गोरखपुर जो सिटी है वो आपको बाबा गोरखनाथ जी के लैंड को रिप्रेजेंट यहाँ पर करती है। इन दोनों को अब एयर सर्विसेज के थ्रू कनेक्ट किया गया। 27 मार्च को पहली फ्लाइट यहाँ से जो है वो उड़ी। जस्ट 20 मिनट में दोनों सिटीज़ के बीच की जो दूरी है वो यहाँ पर कवर हो जाएगी और ये सब काम उड़ान स्कीम के अंदर में यहाँ पर किया गया है। उड़ान स्कीम में पिछले पाँच सालों में नौ सौ, चार सौ नौ रूट यहाँ पर तैयार किए गए हैं। इसके अलावा छियासठ एयरपोर्ट्स भी यहाँ पर बनाए गए। लगभग नब्बे लाख लोगों को फ़ायदा भी यहाँ पर मिलेगा और लगभग एक लाख पिछहत्तर हज़ार फ्लाइट्स भी ऑर्गेनाइज की गई हैं। सौ नए पोर्ट और बनाने की कोशिश है, लगभग एक हज़ार नए रूट्स और खोलने की कोशिश है। 2025 तक ये काम करने की कोशिश यहाँ पर की जाएगी। ओके, तो इसके बाद अगर हम आगे चलें तो आपको एक पर्सनैलिटी के बारे में मिलेगा जिसका ना, जिनका नाम है धोंडो केशव कार्वे। इनके बारे में जस्ट आपको एक पॉइंट यहाँ पर याद रखना है। वुमेन एम्पावरमेंट के लिए इन्होंने यहाँ पर वर्क किया और वुमेन एम्पावरमेंट के लिए इनके जो वर्क किए गए उसमें आपको मिलेगा कि इनके जो वर्क थे वो इन्फ्लुएंस थे राजा राम मोहन राय जिसे, ईश्वर चंद्र विद्यासागर जिसे, विष्णु शास्त्री, पंडित रमाबाई, ज्योतिबा फूले, इनसे इन्फ्लुएंस होकर के इन्होंने यहाँ पर वर्क किए। स्पेशली जो है इन्होंने विडो के लिए यहाँ पर वर्क किया और कंट्री का जो पहला स्कूल था विडोज़ के लिए वो इन्होंने पुणे के हिंगने में यहाँ पर खोला। Okay, very very important, country का पहला जो फर्स्ट स्कूल है विडोज़ के लिए वो किसने खोला, तो वो आपका इन्होंने यहाँ पर खोला, जिनका नाम था धोंडो केशव कार्वे। और कहाँ पर खोला, पुणे के अंदर यहाँ पर इन्होंने इस स्कूल को जो है वो ओके यहाँ पर ओपन किया। और अगर आप यहाँ पर देखें तो यूनिवर्सिटी भी वगैरह बनाना चाहते थे लेकिन फंड नहीं थे। फंड अवेलेबल कराए एक इंडस्ट्रियलिस्ट जिनका नाम है विठलदास दामोदर ठकरासी, इन्होंने यहाँ पर फंड अवेलेबल कराए और इनकी माता जी के नाम पर इस यूनिवर्सिटी का नाम यहाँ पर रखा गया। Maharashtra village primary education committee भी इन्होंने यहाँ पर गठित की। पद्म विभूषण भी मिला है, भारत रत्न भी मिला है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट बस एक यहाँ पर याद रखना है, यानी कि ये वाला इन्होंने पहला स्कूल खोला विडोज़ के लिए। कुछ कैबिनेट डिसीजंस लिए गए, तीन डिसीजंस यहाँ पर दिए गए हैं। पहला डिसीजन आपको मिलेगा प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के बारे में। ये जो योजना है वो आपकी अप्रैल 2020 में शुरू की गई थी। कोविड नाइन्टीन की मार से बचने के लिए फ्री जो राशन है वो अवेलेबल कराया जा रहा था नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के अंदर। जो लोग एलिजिबल हैं उनको पहले पाँच लाख पाँच किलो फ्री राशन था, प्लस एक के जी पल्स भी यहाँ पर अवेलेबल थी, लेकिन पल्स का प्रोविज़न धीरे धीरे हटा दिया गया। अब सिर्फ फाइव के जी free ration each month available यहाँ पर कराया जाता है। तो ये आपकी योजना है, इसको सितंबर 2022 तक के लिए बढ़ा दिया गया है। पहले मार्च 2022 के लिए बढ़ाया गया था, उसके बाद छः और मंथ के लिए इसको यहाँ पर बढ़ा दिया गया है अब। ओके, अलग फंड दिए जाएंगे इसके लिए, अलग जो आपका लाख मीट्रिक टन के करीब कुछ और यहाँ पर दिया जाएगा। ये सब डाटा याद रखने की जरूरत नहीं, बट आप समझो कि ये सब जो है वो बेनिफिट इस तरीके से अवेलेबल कराएगा। जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं, बेनिफिशरीज हैं, one nation one ration card scheme के जरिए भी यहाँ पर आपका इन सुविधाओं को अवेल कर सकते हैं। उसके अलावा जो रो जूट है उसके लिए एमएसपी को रेस कर दिया गया, कितने से कितना कर दिया गया नॉट इंपॉर्टेंट, ओके, बट आप देख सकते हो लगभग सैंतालीस सौ पचास पर क्विंटल के हिसाब से यहाँ पर है। तो याद रखना ये सब किसके लिए किया गया है, रो जूट के लिए। इसके अलावा जो सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ हैं उनके लिए डीए का प्रोविज़न 31% है, इसको बढ़ा करके 3% से बढ़ाया है और 34% अब डीए यहाँ पर इनका कर दिया गया है। अगला वर्ल्ड हेरिटेज डे 18 अप्रैल को हम हर साल यहाँ पर मनाते हैं, ऑर्गेनाइज करते हैं, सेलिब्रेट करते हैं। और इंडिया के जो आर्टिफैक्ट हैं जो जो सोल्ड हुए, ओके, बाहर बेच दिए गए ब्रिटिश टाइम में, चो, चोरी कर दिए गए, स्टोलन यहाँ पर देखने के लिए मिले या उनकी स्मगलिंग यहाँ पर हुई, उन सभी को हम घर वापस लेकर के आ रहे हैं और ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ यहाँ पर है। ये जो चेंज है घर वापस लाने का अपने खोए हुए स्मगल्ड आर्टिकल्स को, आर्टिफैक्ट्स को, 2014 से शुरू हुआ। 29 आर्ट आर्टिफैक्ट जो हैं वो ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर जो स्कॉट मॉरिसन हैं उन्होंने यहाँ पर दिए जब Indo Australia virtual conference March दो हज़ार इक्कीस मार्च को यहाँ पर ऑर्गेनाइज की जा रही थी। ओके, तो ऐसी सब चीज़ें आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगी। तो देखो किसी भी कंट्री की जो हिस्ट्री है वो उसके आर्टिफैक्ट से ही यहाँ पर डिपिक्ट होती है। एक आर्टिफैक्ट को देख करके हम उसकी हिस्ट्री का अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो ये काफ़ी ज़्यादा प्राइसलेस आर्टिफैक्ट होते हैं, ये हमारी कल्चर सिविलाइजेशन के सिंबल्स होते हैं। ये बाहर चोरी किए गए, सोल्ड हुए, अलग-अलग कंट्रीज़ में यहाँ पर गए। ओके, तो अब हम इनको यहाँ पर वापस ला रहे हैं। 2013 तक सिर्फ 13 ही आइडल वापस आ पाए थे, लेकिन 2014 से अब तक लगभग 228 प्राइसलेस हिस्टोरिकल स्टैचूज जो हैं वो वापस लाए गए हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अलग-अलग कंट्रीज से ये काम यहाँ पर जो है वो किया जा रहा है। आप देख सकते हैं अमेरिका से एक सौ सत्तावन जो मूर्तियाँ हैं, आइडल्स हैं, वो यहाँ पर लाए गए। इसमें नटराज जी का जो ब्रोंज स्टैचू है जो ट्वेल्थ सेंचुरी का है वो भी यहाँ पर इंक्लूडेड है। और इसके अंदर आपको मिलेगा कि 60 जो है वो हिंदुइज्म से रिलेटेड है, 16 आर्टिफैक्ट जो हैं वो आपके बुद्धिज्म से हैं और 9 जो हैं वो जैनिज्म से रिलेटेड हैं। इनकी चोरी, ट्रैफिकिंग, स्मगलिंग का भी यहाँ पर हुई थी, अब इनको यहाँ पर वापस जो है वो लाया जा रहा है। ऐसे ही आपके जो ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलिया की जो नेशनल गैलरी है वहाँ से आपके 14 एंशिएंट हेरिटेज ऑब्जेक्ट्स को वापस यहाँ पर लाया जाएगा। ब्रॉन्ज के, स्टोन के स्कल्पचर्स हैं, पेंटिंग्स हैं, फोटोग्राफ्स हैं, ये सब वापस यहाँ पर लाए जाएंगे। ये सब सॉफ्ट पावर के लिए इस्तेमाल किया जाता है।
कल्चरल टाइज को बढ़ावा देने के लिए ये सब काम यहाँ पर किया जाता है। इसमें इकोनॉमी का इंपॉर्टेंस बहुत ही कम यहाँ पर होता है। ये सब कल्चरल एस्पेक्ट्स के जरिए आप यहाँ पर देखेंगे। उसके बाद मथुआ धर्म महामेला यहाँ पर ऑर्गेनाइज किया गया। मथुआ धर्म महामेला जो है वो वेस्ट बंगाल में ऑर्गेनाइज किया जाता है और ये जो है वो आपको देखने के लिए मिलेगा कि किसके लिए है, तो ये बर्थ एनिवर्सरी होती है श्री श्री हरिचंद्र ठाकुर जी की। ओके, तो ये पॉइंट यहाँ पर याद रखो, मथुआ धर्म मेला 2022 ऑर्गेनाइज किया गया, कहाँ? वेस्ट बंगाल के अंदर ठाकुर बारी में। ओके, ये जो हैं आपके जिनके लिए ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, जिनकी बर्थ एनिवर्सरी, उनका नाम है श्री श्री हरिचंद्र ठाकुर जी। और इन्होंने जो कुछ काम किया वो ओप्रेस्ड, डाउन या डिप्राइव्ड लोगों के बेटरमेंट के लिए यहाँ पर वर्क किया। ओके, तो इन्हीं के लिए हमें यहाँ पर देखने के लिए मिलता है कि एक डेमोक्रेसी के जो राइट्स हैं उन्होंने यहाँ पर बचाए। एक डेमोक्रेसी का मतलब होता है कि आप लास्ट पीपल तक को टारगेट करें, आपके जो बेनिफिट्स हैं वो हर किसी को यहाँ पर मिलने चाहिए। तो ये काम श्री श्री हरिचंद्र जी ठाकुर जी ने यहाँ पर किया। एक सोशल एंड रिलीजियस मूवमेंट इन्होंने स्टार्ट किया, ऐसे सभी लोगों की मदद की जो सोसाइटी में बहुत ही पिछड़े रह गए थे। और ये जो मूवमेंट है ये स्टार्ट हुआ ओरकंडी से 1860 में। और इसके अलावा इन्होंने एक संघ भी बनाया जिसका नाम था मथुआ महासंघ, और उस मथुआ महासंघ के द्वारा एक all India Matua federation release हुई और वहाँ से आपका ये मेला हर साल ऑर्गेनाइज जो है वो किया जाता है। 211वीं बर्थ एनिवर्सरी है श्री श्री हरिचंद्र जी ठाकुर की। सोशल जस्टिस और पब्लिक वेलफेयर के लिए इन्होंने यहाँ पर वर्क किया, इसलिए हम इसको ऑर्गेनाइज करते हैं। हम सोसाइटी से वायलेंस को ख़त्म करने की बात करते हैं, एनआरकी को बात ख़त्म करने की बात करते हैं, क्योंकि जहाँ वायलेंस होगा, एनआरकी होगी, वहाँ पब्लिक वेलफेयर की बात आप नहीं कर सकते। तो इसीलिए ये सब यहाँ पर आपका इस ऑर्गेनाइज किया गया। उसके बाद कवर स्टोरी बजट के नाम पर सात पेज आठ पेज और इन्होंने मैगजीन के अंदर भर दिए। भाई बजट हमारा सफिशिएंट हो चुका है, बजट के ऊपर हम और कुछ यहाँ पर नहीं पढ़ने वाले। बजट में हमने जो फरवरी की मैगजीन है वो यहाँ पर अच्छे से कवर किया। आप देख सकते हैं कि फरवरी 16 से लेकर के 28 की जो पूरी मैगजीन थी वो बजट के ऊपर थी। काफ़ी डिटेल में बजट के प्रोविज़न देखे, सारे प्रोविज़न देखे, ई विद्या से लेकर के one class one channel, digital laboratory, digital university, national digital university का प्रोग्राम देखा, देश स्टेक ई पोर्टल सब देखा है हमने, ड्रोन, किसान ड्रोन सब कुछ यहाँ पर देखा, रूरल कनेक्टिविटी सब बढ़ाने के लिए जो आपके भारत नेट प्रोजेक्ट वगैरह लॉन्च किए गए हैं, ई स्किलिंग लेबोरेटरीज है, ये सब कुछ हमने यहाँ पर देख लिया है इस पर्टिकुलर मैगजीन के अंदर। तो बजट को यहाँ पर इग्नोर मारते हैं क्योंकि ये हमारा तरीका नहीं है। हम इस तरीके से जो है वो वर्क बिल्कुल भी नहीं करते कि हर चीज़ को बार बार पढ़ते यहाँ पर रहें। ओके, रिवीजन जरूरी है, जो चीज़ें पढ़ाई गई हैं उनका रिवीजन किया जाए, ना कि नई चीज़ें यहाँ पर हों। नई भी कुछ नहीं है, भारत नेट प्रोजेक्ट है, पीएम विकास पहल है, नॉर्थ ईस्ट के विलेजेस को डेवलपमेंट करने के लिए स्कीम थी, साफ साफ पढ़ाई है। Unique land parcel identification number यहाँ पर लॉन्च किया गया है, आपके जो प्लॉट्स हैं उनकी यूनिक आईडी आपको यहाँ पर दी जाएगी। स्वामित्व स्कीम है, ड्रोन मैपिंग का, ड्रोन सर्वे के द्वारा लैंड मैपिंग यहाँ पर करने का प्रोविजन है। एग्रीकल्चर के क्षेत्र में भी सात आठ काम यहाँ पर किए गए, सब पढ़ाए हैं मैंने आपको कि नेचुरल फार्मिंग कॉरिडोर बनाएंगे, पाँच किलोमीटर तक आपके नेचुरल फार्मिंग की जाएगी रिवर गंगा के दोनों तरफ। ओके, किसान ड्रोन वगैरह का यूज़ करते हुए हम चीज़ों को आगे बढ़ाएंगे। ये सब कवर हो चुका है, इसमें आपको और ज़्यादा जाने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद आगे चलते हैं और आगे यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा कि इंडिया जापान की फोर्टीन्थ एनुअल समिट यहाँ पर जो है वो ऑर्गेनाइज की गई और ये दिखाता है कि इक्कीसवीं सेंचुरी की सबसे इंपॉर्टेंट पार्टनरशिप ये निकल करके आती है annual summit. Okay, India and Japan के काफ़ी अच्छे रिलेशन रहे हैं, सत्तर साल हमारे रिलेशंस को यहाँ पर हो गए 2022 में, और हमारे बुद्ध भगवान हों, ठीक है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस हों, सभी के अपने रिलेशन रहे हैं। दोनों कंट्रीज़ के बीच में टाइज़ को बढ़ाने के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रिलेशन रहे हैं। साइंस ट्रैक में भी काफ़ी अच्छी मदद की है, बहुत सारे मेट्रो प्रोजेक्ट्स भी चलाए जा रहे हैं। 2014 के बाद से काफ़ी कुछ यहाँ पर बदला है। Ahmedabad Mumbai high rail network या फिर क्वाड प्रोग्राम हो, सभी में जापान जो है वो हमारी यहाँ पर मदद करता है। हम भी जापान के अलग अलग क्षेत्र में यहाँ पर मदद करते हैं। तो इसी उपलक्ष्य में फोर्टीन जो एनुअल समिट है दोनों कंट्रीज़ के बीच में दिल्ली में यहाँ पर होनी थी, तो जो आप, आपके जापान के प्राइम मिनिस्टर हैं जिनका नाम है फूमियो किशिदा, वो इंडिया यहाँ पर पहुँचे और फिजिकल जो समिट है वो यहाँ पर ऑर्गेनाइज की गई। High level Indo Japan summit थी, हर साल यहाँ पर होती है। 2014 में आप देखो कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने जब ऑफिस यहाँ पर होल्ड किया, उसके बाद पहली जो फॉरेन ट्रिप थी वो आपकी जापान के लिए ही यहाँ पर थी और अब ये फोर्टीन समिट यहाँ पर जो है वो हो रही है। कोविड नाइन्टीन है, डोमेस्टिक कंसर्न्स हैं, इंटरनेशनल कंसर्न्स हैं, लाइक रशिया यूक्रेन कन्फ्लिक्ट है, ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है, सभी के ऊपर यहाँ पर जो है वो बात की गई। अलग अलग तरीके के इकोनॉमिक, ट्रेड, एनर्जी सेक्टर से रिलेटेड टारगेट्स हैं, उनके ऊपर यहाँ पर बात की गई। छः एग्रीमेंट यहाँ पर साइन हुए। जापान ने कहा कि लगभग तीन लाख बीस हज़ार करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट हम यहाँ पर करेंगे इन्वेस्टमेंट प्रमोशन पार्टनरशिप के अंदर, जो कि 2014 में साइन हुई। दोनों कंट्रीज़ को 70 साल यहाँ पर हो चुके हैं। अलग अलग तरीके के जो इकोनॉमिक पार्टनर्स तो यहाँ पर रहे हैं, साथ ही साथ स्ट्रेटेजिक एलाइज भी रहे हैं। जापान हमारी चाइना को कंट्रोल करने में मदद करता है साउथ चाइना सी के अंदर। साथ ही साथ जो स्पेसिफिक टेक्नोलॉजी है जो कि जापान के पास ही है वो सब भी इंडिया के अंदर में यहाँ पर आती है। इंडो पैसिफिक रीजन में यूएस, ऑस्ट्रेलिया, जापान के साथ मिलकर के हम सब क्वाड जो ऑर्गेनाइजेशन है उसको यहाँ पर चलाते हैं और Indian ocean, Indian Pacific region की सिक्योरिटी, पीस, प्रोस्पेरिटी और प्रोग्रेस को ध्यान में रखते हुए ये सब काम हम यहाँ पर करते हैं। इसी के साथ में आपको देखने के लिए मिलेगा इंडिया और ऑस्ट्रेलिया की सेकंड वर्चुअल समिट यहाँ पर हुई। ये वर्चुअल थी, ये वाली फिजिकल थी, याद रखना। तो इंडिया ऑस्ट्रेलिया के साथ भी सेम चीज़ें हैं, हमने अलग अलग तरीके के पार्टनरशिप यहाँ पर किए, अलग अलग क्षेत्र में किए, education, innovation, science, technology, critical minerals, water management, new renewable energy technology, research, Covid nineteen के क्षेत्र में, ओके, ग्लोबल पॉलिटिक्स किस तरीके से चेंज हो रही है, उन सभी के बीच में हमने यहाँ पर जो है वो एमओयू वगैरह कुछ साइन किए और इन सब के ऊपर यहाँ पर बात की। कोऑपरेटिव पार्टनरशिप देखने के लिए मिली, बायलैटरल ट्रेड हमने यहाँ पर किया, strategic partnership, student exchange programme launch किए गए, ये सब काम हमने यहाँ पर जो है वो किए। ओके, तो ये पॉइंट आपको यहाँ पर जो है वो ध्यान में रखने हैं। उसके बाद पीएम आवास योजना ग्रामीण की बात हो रही है और ये न्यूज़ के अंदर आई क्योंकि पाँच लाख लोगों को यहाँ पर जो है वो घर जो है वो बांटे गए इस स्कीम के अंदर और ये जो काम हुआ वो एमपी यानी कि मध्य प्रदेश के अंदर में यहाँ पर हुआ। ओके, तो ये जो आपकी पीएम आवास योजना है ये आपकी जून 2014 में शुरू की गई थी और तब से लेकर के अब तक दो करोड़ बत्तीस लाख तैंतालीस हज़ार चार सौ सत्तर घर यहाँ पर बन चुके हैं और उनको यहाँ पर लोगों को दिया जा चुका है। ओके, डाटा याद रखने की जरूरत नहीं, लेकिन आप लगभग इतना तो ध्यान में रखो कि ये लगभग दो करोड़ बत्तीस लाख के करीब कुछ हैं। टोटल टारगेट हमारा है दो लाख नाइन्टी दो करोड़ नाइन्टी फाइव लाख का। ओके, तो ये हम 2022 तक ये करने की कोशिश कर रहे हैं और अभी हमने ये काम किया। ओके, अब इसके अंदर मध्य प्रदेश में एक अलग से प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया गया जिसका नाम था गृह प्रवेश प्रोग्राम, और इस प्रोग्राम के अंदर पाँच लाख लोगों को जो हाउस की कीज़ हैं वो यहाँ पर दी गई, यानी कि उनको जो है वो हाउसिंग का प्रोविज़न यहाँ पर आपका कराया गया। तो ये चीज़ें हैं। इन हाउसेज़ के अंदर सारी सुविधाएँ होती हैं, लाइक टॉयलेट्स होते हैं, इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शंस होते हैं सौभाग्य स्कीम के अंदर में, एलईडी बल्ब्स हैं उजाला स्कीम के अंदर में, और गैस कनेक्शन उज्ज्वला के अंदर, वाटर कनेक्शन सब कुछ पहले से ही अवेलेबल है। आपको किसी और गवर्नमेंट ऑफिस का चक्कर काटने की जरूरत नहीं है। मध्य प्रदेश के अंदर पाँच लाख लोगों को बेनिफिशरीज को गृह प्रवेश प्रोग्राम के अंदर, या फिर ये इवेंट कह सकते हो, इसके अंदर ये बेनिफिशरीज को ये चीज़ें यहाँ पर अवेलेबल कराई गई। ओके, तो ये सब पॉइंट्स आप यहाँ पर ध्यान में रखोगे। उसके बाद पद्म अवार्ड्स की बात यहाँ पर दी गई है। पद्म अवार्ड्स यहाँ पर आपके अनाउंस तो पहले ही कर दिए गए थे, अब यहाँ पर जो है वो डिस्ट्रीब्यूट किए गए हैं। पद्म अवार्ड्स की बात करें तो टोटल 128 पद्म अवार्ड्स इस साल यहाँ पर दिए जाएंगे, जिसमें से कि चार होंगे आपके पद्म विभूषण, सत्रह होंगे आपके पद्म भूषण, 107 होंगे आपके पद्म श्री। ओके, तो ये सारे अवार्ड यहाँ पर आप याद नहीं रख सकते, लेकिन आप जो है वो कम से कम पद्म विभूषण को तो याद रखने की कोशिश करें। पद्म विभूषण जो है वो चार लोगों को यहाँ पर मिला। पहले जो है वो हैं आपकी मिस प्रभा आत्रे, जो कि आर्ट सेक्टर से बिलोंग करती हैं। ओके, आर्ट सेक्टर से बिलोंग करती हैं और जो इनकी डिस्ट्रिक्ट है वो है आपकी महाराष्ट्र। इतना पॉइंट आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। दूसरे हैं आपके राधेश्याम खेम खेमका जी, श्री राधेश्याम खेमका लिटरेचर से बिलोंग करते हैं, यूपी के हैं। ओके, तीसरे हैं जनरल बिपिन रावत जी, आपको पता है कि ये सिविल सर्विसेज से बिलोंग करते हैं और ये उत्तराखंड से रहने वाले हैं। और जो चौथे नंबर पर यहाँ पर आते हैं वो हैं आपके श्री कल्याण सिंह जी, ये आपके यूपी से बिलोंग करते हैं और पब्लिक वेलफेयर, पब्लिक अफेयर्स के रूप में यहाँ पर जो है वो इनको पब्लिक अफेयर कैटेगरी के अंदर ये जो अवार्ड है वो दिया जाएगा। जो नीचे के तीन मैंने आपको यहाँ पर बताए, श्री राधेश्याम खेमका हैं, जनरल बिपिन रावत जी हैं और श्री कल्याण सिंह जी हैं, इन तीनों को मृत्यु उपरांत ये जो है वो पद्म विभूषण जो है वो दिया जा रहा है। तो ये सारे पॉइंट आप यहाँ पर ध्यान में रखोगे। उसके बाद खेलो इंडिया की बात यहाँ पर हुई है। खेलो इंडिया जो गेम्स हैं वो हर साल यहाँ पर ऑर्गेनाइज़ किए जाते हैं और एक हेल्दी सोसाइटी पावरफुल नेशन तभी हो सकता है जब उसके जो लोग हैं वो हेल्दी और फिट हों। तो इस तरीके से जो स्पोर्ट्स का कल्चर है कंट्री के अंदर उसको यहाँ पर प्रमोट कर रहे हैं। ग्रास रूट लेवल पर जो टैलेंट है उसको आइडेंटिफाई करते हैं और खेलो इंडिया प्रोग्राम के जरिए उसको इंटरनेशनल मंच यानी कि ओलंपिक पर ले जाने की कोशिश हम यहाँ पर कराते हैं। इसके लिए जो खेलो इंडिया स्कीम है वो 2016 में लॉन्च की गई थी और नया जो स्पोर्टिंग टैलेंट है उसको निकाल करके लाते हैं और कोशिश करते हैं कि वो ओलंपिक पोडियम में यहाँ पर जाएगा, यानी इंडिया का नाम इस तरीके से यहाँ पर जो है वो रोशन किया जाएगा। इसका रिव्यू हुआ 2017 में और फिर इसको 12 जो हिस्से हैं उसमें यहाँ पर डिवाइड कर दिया गया खेलो इंडिया को।
2014 से पहले कंट्री में सिर्फ 38 प्लेग्राउंड्स मौजूद थे, लेकिन हमने इनकी संख्या बढ़ा करके 267 यहाँ पर कर दी। एनुअल स्पोर्ट्स कंपटीशन भी हम यहाँ पर चलाते हैं, साथ ही साथ जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, जिम है, ट्रैक्स है, वो सब भी हम यहाँ पर बढ़ा रहे हैं और कम्युनिटी कोचिंग भी अवेलेबल करा रहे हैं। उसके अलावा खेलो इंडिया सेंटर्स भी यहाँ पर बनाए गए हैं। टैलेंट सर्च एंड उसके लिए आपका टैलेंट सर्च पोर्टल भी लॉन्च किया गया। फिजिकल फिटनेस स्कूल किड्स की उसके लिए भी यहाँ पर ध्यान दिया जा रहा है। साथ ही साथ आप देखोगे कि डिसेबल्स के लिए जो पैरा एथलीट्स हैं उनके लिए भी यहाँ पर काम हो रहा है। इंडिजिनियस स्पोर्ट्स को भी बढ़ावा दे रहे हैं, जैसे मलखम्ब है, योगासन है, उनको भी यहाँ पर बढ़ावा दिया जा रहा है। और साथ ही साथ जो स्पोर्ट्स अकेडमीज़ हैं उनको, उनके लिए भी इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत किया जा रहा है। वुमेंस पर स्पेशल फोकस देखने के लिए यहाँ पर मिलेगा। और साथ ही साथ पीस एंड डेवलपमेंट के लिए Khelo India winter games union territory of Jammu and Kashmir and Ladakh में ऑर्गेनाइज किए जाते हैं। पहली बार जम्मू एंड कश्मीर में ऑर्गेनाइज भी किए गए। ओके, इसके लिए बजट भी यहाँ पर बढ़ा दिया गया। खेलो इंडिया स्कीम के लिए 48% से बजट को यहाँ पर बढ़ाया गया। नाइन्टी, अ, अ, नाइन सेवन फोर करोड़ रुपीज़ यहाँ पर जो है वो बजट के लिए दिए गए। खेलो इंडिया, अ, नेशनल प्रोग्राम में अगले पाँच साल के लिए इकतीस, अ, अ, तीन हज़ार एक सौ पैंसठ करोड़ यहाँ पर, यहाँ पर दिए गए। ओके, उसके अलावा जो आपके Khelo India school youth games हैं, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स हैं, खेलो इंडिया विंटर गेम्स हैं, अलग-अलग ऑर्गेनाइज किए जाते हैं तीन एडिशंस में। और इसके अलावा इस state of the art sports complexes भी यहाँ पर जो है वो आपके तैयार किए गए हैं। उसके बाद यहाँ पर एक कंपाइलेशन रिलीज़ किया गया। कंपाइलेशन जो है उसका नाम है श्री धर्म जीवन गाथा, और ये जो आपका है वो गुरुकुल ट्रेडिशन को दिखाता है। गुरुकुल ट्रेडिशन के अंदर अगर हम बात करें तो जो आपके इसके अंदर हम एजुकेट टुगेदर का कंसेप्ट लेकर के आते हैं, यानी कि सर्वजन हिताय का कंसेप्ट लेकर के आते हैं। ये आपका एंशियंट इंडिया का गुरुकुल ट्रेडिशन है और इस ट्रेडिशन के अंदर में आपका सर्वजन हिताय का कंसेप्ट जुड़ा हुआ है और इसमें आपकी कुछ कंपाइलेशंस यहाँ पर थे, उनको यहाँ पर रिलीज़ किया गया। ये जो है बेसिकली इस तरीके का है कि इंडिया में संत मूवमेंट है या भक्ति मूवमेंट है, उसकी सिग्निफिकेंट हिस्ट्री रही है। ओके, फ्रीडम मूवमेंट में भी उन्होंने रोल निभाया है। ओके, और, अ, उनका रोल आज भी यहाँ पर है, इस चीज़ को भी यहाँ पर ध्यान में रखना। तो हुआ क्या, हुआ ये कि 20 मार्च 2022 को गुजरात के अहमदाबाद में S G V P Swami Narayan Gurukul विश्व, अ, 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 विश्वविद्या, अ, प्रतिष्ठानम, ओके, इनकी यहाँ पर जो है वो प्रोग्राम ऑर्गेनाइज हुआ जिसका नाम है भाव वंदना प्रोग्राम। और इस प्रोग्राम के अंदर जो है वो जो गुरुकुल फैमिली हमारे इन-, इंडिया के अंदर मौजूद है, जो गुरुकुल पद्धति को फॉलो करती है, वो उन सभी से ये बात कही गई कि आप अमृत महोत्सव को बढ़ावा देने की कोशिश करें, अमृत काल में योगदान करें, नेचुरल फार्मिंग को प्रमोट करने की बात करें, मदर अर्थ को प्रोटेक्ट करें। ओके, इस चीज़ के ऊपर हमने यहाँ पर बात की। साथ ही साथ जो श्री धर्म जीवन गाथा है, जो कि एक बायोग्राफी है शास्त्री जी महाराज की, उस बायोग्राफी को भी हमने यहाँ पर जो है उसके 6 वॉल्यूम्स का पब्लिकेशन यहाँ पर किया।
ये सब काम यहाँ पर किए गए। जो आपके गुरुदेव शास्त्री जी महाराज हैं, उन्होंने हर समय सोसाइटी की देखभाल के लिए यहाँ पर वर्क किया। उन्होंने सोसाइटी को डेडिकेशन, स्पिरिचुअलिटी की भावना यहाँ पर प्रोवाइड की और उनकी जो ये सब बुक्स हैं उनको एज अ श्री धर्म जीवन गाथा के नाम से यहाँ पर आपका प्रकाशित किया गया। ये जो कंसेप्ट है ये सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय के बेस पर है और आज की तुलना में अगर हम इसको देखें तो सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास सबका प्रयास के बेस पर ये मॉडल आपका जो है वो वर्क करता है। तो ये जो है वो आपकी इस तरीके से सारी न्यूज़ आपके काम की हो जाती है। उसके बाद यहाँ पर आप देखें तो दो अलग अलग वॉर्स के बारे में बताया गया। पहली वॉर जो है उसका नाम है खोंगजोम एंग्लो मणिपुर वॉर, जो कि मणिपुर के अंदर में यहाँ पर हुई। इस वॉर की बात करें तो इसका नाम है 1891, ठीक है। आप इसको ऐसे समझो कि 1891 की एंग्लो मणिपुर वॉर के रूप में इसको यहाँ पर जाना जाता है और ये वॉर जो है वो खोंगजोम में यहाँ पर हुई, जो कि मणिपुर के अंदर में यहाँ पर पड़ता है। ब्रिटिश रूल यहाँ पर था, ओके। और लास्ट स्टेट है मणिपुर, याद रखना, जो ब्रिटिशर्स ने यहाँ पर एक्वायर किया। ब्रिटिशर्स का जो एक्सपीडिशन था एक्वायर करने का इस टेरिटरीज को, वो सत्रह सौ सत्तावन बैटल ऑफ प्लासी से शुरू हुआ और ख़त्म जो हुआ वो हुआ 1891 की बैटल ऑफ मणिपुर या आप देखो एंग्लो मणिपुर वॉर के द्वारा, ओके। लास्ट स्टेट मणिपुर ही यहाँ पर था और यहाँ पर कह सकते हैं कि जो मणिपुर के लोग थे, जो मणिपुर के आ, आ, आपके फ्रीडम फाइटर्स थे, उनकी मदद से यहाँ पर आपका जो ब्रिटिशर्स हैं उनको हराने की कोशिश की गई। बट ब्रिटिशर्स के पास मॉडर्न वेपन्स थे यहाँ पर, हमारे पास नहीं थे। हम आपके कह सकते हैं कि ट्रेडिशनल स्पीयर सोर्ड वगैरह से यहाँ पर लड़ रहे थे, जिसकी वजह से एक बार तो हमने हरा दिया, लेकिन दूसरी बार में जो ब्रिटिशर्स हैं उनकी जीत यहाँ पर हुई। जो जो लोग शहीद हुए उनके लिए यहाँ पर एक वॉर मेमोरियल कॉम्प्लेक्स भी तैयार किया गया है, जिसका नाम है खोंगजोम वार मेमोरियल कॉम्प्लेक्स, और ये जो है वो मणिपुर के अंदर थौबाल डिस्ट्रिक्ट में यहाँ पर आपका है, ओके। जो ब्रेव मणिपुर सोल्जर्स थे उनको ट्रिब्यूट करने के लिए ये आपका कंस्ट्रक्ट किया गया और ये आपका एंग्लो मणिपुर वॉर की याद को भी दिखाता है। एक सौ इकतीसवीं एनिवर्सरी भी इसकी यहाँ पर आपकी याद के लिए ऑर्गेनाइज की गई, ओके। तो इस तरीके से आपको मिलेगा, काफ़ी लोग शहीद हुए, काफ़ी लोग मरे, कुछ को एग्जीक्यूट कर दिया गया, प्रोसिक्यूट किया गया, सेंटेंस दी गई, कुछ को फांसी की सज़ा भी यहाँ पर दी गई, कुछ को अंडमान निकोबार भेज दिया गया, ओके। तो ये सब चीज़ें आपको समझ में आएंगी, बट आप इतना ज़रूर से ध्यान रखें कि the process of annexing Indian states वो शुरू हुई बैटल ऑफ प्लासी से, लेकिन ख़त्म हुई बैटल ऑफ खोंगजोम से, ओके। तो इसको याद रखना, फॉलोइंग दिस बैटल, इस बैटल ऑफ खोंगजोम 1891 यानी एंग्लो मणिपुर वॉर के बाद मणिपुर लास्ट स्टेट बना इंडियन सब कॉन्टिनेंट का, जो कि ब्रिटिश एम्पायर के कंट्रोल में यहाँ पर आ गया। ये सब पॉइंट आप यहाँ पर ध्यान में रखोगे। उसके बाद दूसरी जो बैटल है उसका नाम है क्योंजार बैटल, और ये जो बैटल है वो उड़ीसा के अंदर में यहाँ पर लड़ी गई। उड़ीसा में क्योंजार नाम की जगह है, वहाँ की दो ट्राइब्स हैं जिसका नाम है वुयान ट्राइब और जुआंग ट्राइब। इन दोनों ट्राइब से के जो लोग हैं उन्होंने ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट यहाँ पर लड़े। वहाँ के जो किंग थे उनके अलग इंटरेस्ट थे, उसके उनके अगेंस्ट भी यहाँ पर लड़े। टैक्स वगैरह यहाँ पर लगाए गए, उनके अगेंस्ट यहाँ पर लड़े। और इनमें दो लोगों का नाम सामने आता है, दो लीडर थे जिसमें से एक थे आपके रत्ना नायक और दूसरे थे आपके नंदा नायक। इन दोनों ने मिलकर के जो है वो आपके किंग के एक्सप्लोइटेशन को ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट यहाँ पर आपका जो है वो लड़े। ओके, तो ये पॉइंट आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। और इसके लिए एक रॉयल पैलेस भी है, आप देख सकते हैं क्योंझार स्टेट के अंदर उड़ीसा में। और यहाँ पर आपको मिलेगा कि जो भुयान ट्राइबल्स हैं उनकी जो सोसाइटी है वहाँ के लोगों का डिपिक्शन भी इसके अंदर में आपको देखने के लिए मिल जाएगा। बेसिकली जो लीडर हैं वो हैं आपके रत्ना नायक, जिन जो कि भुयान ट्राइब से बिलोंग करते थे, जिन्होंने रेबल को लीड किया, इन्होंने इसकी लीडरशिप को निभाया। तो ये सारे पॉइंट आप यहाँ पर ध्यान रखो। इसका जो इम्पैक्ट है वो सिर्फ उड़ीसा तक नहीं रहा, पूरी कंट्री में इसका इम्पैक्ट यहाँ पर आपका जो है वो फैला। ओके, दोनों लीडर हैं, एक हैं आपके रत्ना नायक और जो दूसरे लीडर आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगे वो हैं आपके नंद नायक। दोनों ने सरेंडर कर दिया बाद में अपनी कम्युनिटी यानी कि भुयान कम्युनिटी को सेव करने के लिए, और उनको फिर यहाँ पर फांसी की सज़ा यहाँ पर दी गई। ये सब काम आपको मिलेंगे कि ध्यान में रखना है। इन्होंने कई काम किए, लाइक किंग दीवान के, अ, अ, को यहाँ पर किडनैप किया वगैरह वगैरह चीज़ें। ओके, ये सब याद नहीं रहेगा बट इतना तो यहाँ पर याद रखो। उसके अलावा यहाँ पर कुछ न्यूज़पेपर दिए गए हैं और वो किसने प्रकाशित किए, जैसे लोकमान्य तिलक हैं तो उन्होंने केसरी मराठा, ओके, गोपाल कृष्ण गोखले हैं तो उन्होंने हितदेव हितवाद सॉरी, ओके, स्वामी विवेकानंद हैं तो उन्होंने प्रबुद्ध भारत, महात्मा गांधी हैं तो यंग इंडिया, नवजीवन और हरिजन को प्रोत्साहित किया, श्यामजी कृष्ण जी वर्मा है तो इंडियन सोशल सोशियोलॉजिस्ट है उसको प्रकाशित किया। ओके, ये सब चीज़ें आपको यहाँ पे याद रखनी है। फिर विक्टोरिया मेमोरियल के बारे में है। विक्टोरिया मेमोरियल आपका पड़ जाता है आपका वेस्ट बंगाल के अंदर, और वहाँ की जो कल्चर हेरिटेज है उस सभी को और जो रेवोल्यूशनरीज हैं उनके कंट्रीब्यूशन को दिखाने के लिए आपका विप्लवी भारत गैलरी ऑर्गेनाइज की गई है। इसके अंदर ही मतलब इस मेमोरियल के अंदर एक स्पेशल जगह है जिसका नाम है विप्लवी भारत गैलरी, और वहाँ पर जो रेवोल्यूशनरीज हैं उनके कंट्रीब्यूशन को दिखाने के लिए ये काम यहाँ पर किया गया है। ओके, इसके अंदर सब कुछ बताया जाएगा किस तरीके से किसने कहाँ कैसे क्यों लड़ाइयाँ की, ओके, किस तरीके से फ्रीडम मूवमेंट जो है वो सही रहा, इन सब चीज़ों के बारे में इसके अंदर जो है वो जिक्र यहाँ पर किया जाएगा। तो ये सब फोटोज़ वगैरह इसके अंदर ऑर्गेनाइज किए गए हैं। आपको नाम तो याद रखना है, what is this Biplobi Bharat gallery. Okay, तो ये चीज़ें आपको इस तरीके से याद रखनी है। ये आपका लास्ट स्लाइड है और इससे ज़्यादा आपको इसके अंदर कुछ भी नहीं पढ़ना। वीडियो पूरी हो चुकी है और अगर जा रहे हैं तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करके यहाँ पर जाइएगा। ये पूरी मैगजीन कवर हो गई है, आपको टेलीग्राम चैनल पर इसकी PDF अवेलेबल करा दी जाएगी। Thanks for watching, take care.